मित्रों, विघ्नहर्ता भगवान गणेश की पूजा में दूर्वा घास का प्रयोग अनिवार्य रूप से और विशेष रूप से किया जाता है और इसके साथ ही साथ तमाम मांगलिक कार्यों जैसे गृह प्रवेश, मुंडन, विवाह संस्कार आदि में भी इस दूर्वा घास का प्रयोग अनिवार्य रूप से सदियों से प्रचलन में है। तो चलिए आपको सबसे पहले तो ये बता दूं कि कैसे इसको हमें अपने घर में लगा लेना चाहिए और इसको अपने घर में रखना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो इसको लगाना दोस्तों बहुत आसान है। सबसे पहले आप एक छोटा सा कोई डिब्बा ले लीजिए और उसमें एक नीचे होल कर दीजिए और उसमें कुछ कंकड़ पत्थर इस तरह से यानी छोटे-छोटे कंकड़ी डाल दीजिए। उसके बाद इसमें नॉर्मल मिट्टी जो है थोड़ा सा उसमें पुराना गोबर वगैरह मिला करके इसमें डाल दीजिए। और दोस्तों दूर्वा घास को आप आसपास कहीं जो है जहाँ भी मैदान वगैरह हो वहाँ आप खोजेंगे तो आसानी से मिल जाएगा। ये देखिए, यही है दूर्वा घास। और इसकी पहचान ये ये है कि ये समतल यानी हॉरिजॉन्टली ये फैलती है, यानी इसकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा नहीं होती है। ये जो है क्षैतिज यानी हॉरिजॉन्टल रूप में ये आगे की तरफ फैलती है। तो इसका एक जड़ सहित इसको थोड़ा सा आप उखाड़ करके ले आएँ और इस तरह से जैसे मैं ये लगा रहा हूँ डिब्बे में, इस तरह आप बस लगा दें। उसके बाद आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में ये फैल करके खूब बड़ी-बड़ी यानी काफ़ी काफ़ी मात्रा में हो जाएंगी। तो जितने बड़े पॉट में आप लगाना चाहें, आप छिछले पॉट में लगाना चाहें तो छिछले पॉट में लगा सकते हैं या गमले में लगाना चाहें तो गमले में लगा सकते हैं। और इस तरह से लगा करके इसको बस इसको थोड़ा सा पानी दे दें और बहुत जल्दी बहुत तेज़ी से ये घास जो है ये बढ़ने वाली घास है। और मित्रों, इस घास को हमारे सनातन धर्म में बहुत ही पवित्र माना जाता है। ख़ास तौर से ये जो दूर्वा घास होती है इसका सभी मांगलिक कार्यों में प्रयोग किया जाता है। और इस समय भगवान गणेश का आज गणेश चतुर्थी है, आज गणेश चतुर्थी का दिन है, तो आज से 10 दिन तक गणेश पूजनोत्सव के संबंधित कार्यक्रम चलेंगे। तो इसमें जो चीज़ें भगवान गणेश को चढ़ाई जाती हैं उनमें दूर्वा घास जो है वो भगवान गणेश को अत्यंत प्रिय है। और इसके संबंध में कुछ पौराणिक कथाएं भी हैं कि कोई अनलासुर नाम का दैत्य था और उसने जो है पृथ्वी पर आतंक मचा रखा था। तो भगवान गणेश ने उस, उन, उसको जो है दंड देने के लिए उसको जिंदा ही निगल लिया, लेकिन निगलने के पश्चात उनके पेट में पीड़ा होने लगी। तो महर्षि कश्यप ने इसी दूर्वा नाम की औषधि का प्रयोग करके उनको ठीक किया था और उनको 21 गांठें बना करके पेयर में गणेश जी को खाने को दिया तो वो भले चंगे हो गए। और उसके बाद ही ये दूर्वा घास जो है भगवान गणेश को अति प्रिय हो गई। तो आप लोग ये देखा पूरा, आप लोगों ने देखा ही है कि किस तरह से मैंने इसको लगाया और ये लेटेस्ट कंडीशन उसकी ये है। अभी देखिए हमारा जो दूर्वा घास है वो इतना बड़ा बड़ा हो गया है। तो इसके संबंध में जो जानकारी उपलब्ध है वो ये है कि दूर्वा घास जो है एक तरफ तमाम धार्मिक कार्यों में विशेष रूप से इसको महत्व दिया जाता है और भगवान गणेश की पूजा, अब जैसे बुधवार को भगवान गणेश का दिन है तो अब इनकी पूजा में यानी गणपति विघ्न विनाशक जो हमारे ये प्रथमेश देवता हैं जिनकी सबसे पहले पूजा की जाती है, तो उनकी पूजा में अनिवार्य रूप से इसका प्रयोग किया जाता है। और मित्रों इसको पेयर में चढ़ाना चाहिए और पेयर में मतलब इक्कीस, इसके 21 जो है गांठें बना करके भगवान गणेश को अर्पित किया जाना चाहिए। और तो अभी मैं इसके कुछ आयुर्वेदिक फ़ायदों के बारे में आपको बताऊंगा। ये आयुर्वेद में इसका काफ़ी गुणगान किया गया है और हमारे शरीर के कई तरह, हमारे शरीर को कई तरह से ये फ़ायदा पहुंचाने का कार्य ये घास करती है। इसको बरमुडा घास भी कहते हैं और इसके तमाम नाम है, भारत में ही इसके तमाम नाम है। और ये जो दूब होती है ना, वो तीनों दोषों यानी वात, पित्त और कफ तीनों को हरने वाली महा औषधि कही जाती है और शरीर के लिए फ़ायदेमंद होने के कारण ही इसका प्रयोग चिकित्सा में किया जाता है। अपने धार्मिक और औषधि दोनों के लिए दूर्वा के जो है इसका मतलब ये माना जाता है कि ये तीन हज़ार साल पुरानी है और विदेशों में भी पाई जाती है। तो चलिए इसके कुछ फ़ायदों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो दूर्वा भगवान गणेश को अति प्रिय है और उनकी पूजा में आ, इसका जो है अवश्य प्रयोग होता है और इसको चढ़ाने पर गणेश जी की असीम कृपा प्राप्त होती है। ये देखिए इस तरह से ये आप देखिए जैसे मैं ले रहा हूँ ना, ये पेयर में इस तरह ले करके और इसको आपस में आ, मतलब गूंथ करके आपस में दोनों को एक में मिल मिला करके आप इसकी एक गांठ बना लें और इसी तरह से 21 गांठें बना करके भगवान गणेश को चढ़ाएं। दूसरी बात यह है कि दूर्वा गाय को खिलाने से घर में सुख और समृद्धि बनी रहती है। यह जो है रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाले में काफ़ी लाभदायक माना गया है। यानी इसका प्रयोग अगर किया जाए तो रोग प्रतिरोध यानी इम्यूनिटी पावर बढ़ता है। और अगर कोई व्यक्ति दूब घास का सेवन करता है तो अगर उसको मान लीजिए नींद नहीं आती है, नींद ना आने की शिकायत है, अनिद्रा, तो उससे उसको जल्दी छुटकारा मिल जाता है और उसको भरपूर अच्छी प्रकार से नींद आने लगती है।
दूब में यानी दूर्वा घास में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीसेप्टिक तत्व भी पाए जाते हैं, इसलिए इसका प्रयोग त्वचा में खुजली, चकत्ते, दाद, यहाँ तक कि कुष्ठ रोग में भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद मानी गई है। इसका पेस्ट बना करके हल्दी मिला करके अगर चेहरे पर लगाया जाए तो चेहरे की कांति में निखार आता है। तो फ्रेंड्स, आप लोग देखिए ये मेरे दूर्वा घास जो है कितनी खूबसूरत इस समय लग रही है। मैंने छोटे से डिब्बे में लगाया है क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग नहीं होता है, केवल पूजा पाठ में अभी प्रयोग हो रहा है, लेकिन इसका आयुर्वेदिक महत्व है, ये जानकारी प्राप्त हो गई है तो उसमें इसका प्रयोग किया जाएगा अब। तो इसको किसी बड़े पॉट में लगा दूंगा। और अगर इसका अगर कहीं जैसे सजावटी, अगर garden में अगर कोई कोई जगह अगर आपको सजावटी सजावट करनी है तो इस घास का प्रयोग आप कर सकते हैं। अगला फ़ायदा इसका मैं बताऊं आपको, एनीमिया जैसे बीमारियों में दूब जो है बहुत उपयोगी मानी जाती है, क्योंकि दूब जो है रक्त कोशिकाओं को बढ़ाने के साथ साथ खून को साफ करने का भी काम करती है। अगर हम प्रातःकाल दूब पर नंगे पांव चलने की आदत डाल लें तो आँखों की रोशनी बढ़ती है। और आप लोगों ने देखा होगा कि मैदान यानी garden वगैरह में बहुत से लोग नंगे पैर जो है घास पे चलने की आदत, तो वो अगर दूब घास पे अगर चला जाए इस तरह से प्रातःकाल जिस पर ओस पड़ी हो, तो ये आँखों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। इसकी पत्तियों को गर्म पानी में उबाल करके अगर मुंह से मतलब कुल्ला किया जाए तो मुंह में जो छाले वगैरह पड़े रहते हैं वो सब सही हो जाते हैं। फ्रेंड्स, दूर्वा घास के तमाम टोटके भी अपनाए जाते हैं। अगर घर में पैसा नहीं टिक रहा है, घर पर आर्थिक संकट बना हुआ है, तो आप पंचदेवों में सबसे पहले पूजनीय भगवान गणेश और माता लक्ष्मी को गणेश चतुर्थी या किसी शुभ मुहूर्त पर पांच दूर्वा में ग्यारह गांठें लगा करके उन्हें चढ़ा दें। साथ ही दूर्वा अर्पित करते समय जो मंत्र मैं आपको बता रहा हूँ उस मंत्र का जाप करें। वो मंत्र इस प्रकार है, श्री गणेशाय नमः दूर्वां कुर्वान समर्पयामि। तो इस मंत्र का आप बार बार इसका प्रयोग करते हुए यानी बोलते हुए आप 21 की 21 ये जो गांठें हैं वो चढ़ा दें। दूर्वा को गाय के दूध में मिलाकर उसका लेप बनाएं और उसे तिलक के रूप में माथे पर लगाने पर आपकी मनोकामना शीघ्रातिशीघ्र पूरी होगी, ऐसा जो है मान्यता है। मित्रों, बुधवार यानी भगवान गणेश को के दिन उनको समर्पित जो भी घास होती है तो उस घास को अगर गाय को खिलाया जाए तो आपको गृह कलेश से मुक्ति मिलती है।
तो तो ऐसी पवित्र घास को हमें अपने garden में एक कोने में या कहीं पर भी एक छोटे से पॉट में ज़रूर लगाना चाहिए। और दूब घास की यही पहचान है कि ये हॉरिजॉन्टली फैलती है, इसको आप जान लें, हॉरिजॉन्टली फैलती है ये। और इसको जो है हमें अपने घर में लगाने से बहुत शुभ होता है, इसको आप ज़रूर रखें। तो मित्रों, ये वीडियो आपको अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।